सर्दियों में ढेर सारी खुशियाँ लेकर आता है christmas और christmas आप अपने साथ लेके आता है प्लम केक की गुडनेस और साथ ही साथ बहुत सारा स्वाद। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ बहुत सारे नट्स से भरा हुआ स्वाद और मिठास से भरा हुआ प्लम केक। इसे हम घर में बनाएँगे एकदम सॉफ्ट, स्पॉन्जी और बहुत ही टेस्टी प्लम केक हम घर के कंफर्ट में बनाएँगे। इसे बनाना बहुत आसान है, बिना अंडा, बटर या फिर oven के इस्तेमाल किए बिना ही हम इस केक को बनाएँगे। आप देख सकते हैं कि ये केक कितना सुपर यमी दिख रहा है और साथ ही साथ बहुत ही स्पॉन्जी है। इसमें पूरे नट्स भरे हुए हैं, नट्स एंड रेजिन से बना हुआ ये केक। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने ले लिया है Orange Juice. आप चाहे तो फ्रेश Orange Juice का इस्तेमाल करें या फिर ऐसा जो कार्टन वाला आता है ऐसा भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे ट्रॉपिकाना का Orange Juice ले रही हूँ। ये ट्वेंटी रुपीज वाला पैक है और एक एवरेज साइज के केक को बनाने के लिए ये सफिशिएंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने जो बीस रुपए वाला ट्रॉपिकाना Orange Juice लिया है उसे एक बोल में खाली कर लीजिए। ध्यान रखें, आपको सिर्फ और सिर्फ Orange Juice का ही इस्तेमाल करना है। आप चाहे तो फ्रेश Orange Juice का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको करीब एक ग्लास Orange Juice चाहिए। उसके बाद इस Orange Juice में आपको करीब जो भी आप ड्राई फ्रूट्स इस्तेमाल करना चाहते हैं आप इसमें मिक्स कर दें। मैं यहाँ पे मिक्स कर रही हूँ करीब दो बड़े चम्मच किशमिश, दो बड़े चम्मच बारीक कटे हुए बादाम, दो बड़े चम्मच अखरोट की गिरियां, काजू और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है टूटी फ्रूटी। इन सारी चीजों को आप इस Orange Juice में सोक करके करीब तीन से चार घंटे पहले रख दीजिए। ऐसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दीजिए। ड्राई फ्रूट्स को आप चाहें तो साबुत रखें या फिर कट करके डालें, आप जैसी आपकी मर्जी हो आप वैसे इसे यूज में ला सकते हैं। तो करीब तीन से चार घंटे आप इसे सोक होने के लिए रख दीजिए। तो सब अब चलते हैं कैरेमल बनाने की तैयारी में। तो यहाँ पे कोई भी एक मेजरमेंट सेट कर लीजिए। एक चाय पीने वाला कप यूज कर रही हूं मैं। चाय पीने वाले कप से लिया है मैंने करीब एक कप चीनी। चीनी को आप एकदम स्लो फ्लेम पे सेकते रहें, जैसे भूनते हैं ना चीजों को, बस वैसे ही आप भूनते रहें। आप देखेंगे कि थोड़ी देर बाद वो मेल्ट होना शुरू हो गया है। और साथ ही साथ आपको इसमें इसमें इस्तेमाल होने वाला है एक कप पानी। तो साथ पानी भी बगल में रख लें क्योंकि हमें जरूरत पड़ने वाली है। तो चीनी को ऐसे लगातार चलाते रहें जिससे कि वो मेल्ट हो जाए, जलाना नहीं है, बस गोल्डन ब्राउन होने तक इसे मेल्ट करना है। ऐसे लगातार चलाते रहें, नहीं तो इसमें लम्प्स आ जाएँगे। फ्लेम जो है वो एकदम स्लो रखें, नहीं तो चीनी जो है वो जलने लग जाएगी। जो कैरेमल का स्वाद होता है, हमारे जो ओरिजिनल प्लम केक होता है उसमें स्वाद और कलर जो होता है वो कैरेमल की वजह से होता है। तो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मजेदार, एकदम christmas में चार चांद लगाने वाला केक हम बना रहे हैं। आप देख सकते हैं कि जो हमारी चीनी है वो एकदम कैरेमलाइज हो गई है।
बहुत सारे लोग मुझसे ये क्वेरी करते हैं कि इसमें गुड़ यूज़ कर सकते हैं क्या? तो जी हाँ यूज़ कर सकते हैं। तो जब चीनी पूरी तरीके से पिघल जाए तो आप उसमें थोड़ा थोड़ा करके ये जो पानी हमने रखा था वो पानी डाल दें। आप देखेंगे कि कुछ एक पपड़ी टाइप की बन जा रही है। कोई बात नहीं, घबराइए मत, ये पपड़ी थोड़ी देर में डिजोल्व हो जाएगी। ऐसे इसे थोड़ा सा फोल्ड कर दें, वो डिजोल्व हो जाएगी थोड़ी देर में। और आपको ऐसा डार्क ब्राउन टाइप का शुगर सिरप मिलेगा। इसे लगातार चलाते रहें, घबराएँ नहीं। ये ना परेशान हो कि ये जम गया है, ये डिजोल्व हो जाता है। तो अभी मीडियम फ्लेम पे आप इसे डिजोल्व कर सकते हैं, आप देख सकते हैं इसमें एक उबाल आने लग गया है और साथ ही साथ जो कैरेमल है वो भी डिजोल्व होने लग गया है। ऑलमोस्ट पूरी तरीके से डिजोल्व हो गया, थोड़ा सा बचा है, इसे भी हम डिजोल्व कर लेंगे। तो ये देखिए इसे उबाल जैसे जैसे आता जाएगा, हमारा कैरेमल जो है वो डिजोल्व होता जाएगा। तो अब टाइम आ गया है कि हमारा जो कैरेमल है एकदम रेडी हो गया है, क्लियर सोल्यूशन बनके और ब्राउन कलर का। तो चलिए अभी समय पे आपको फ्लेम ऑफ कर देना है और इसे आप करीब एक घंटे ठंडे होने के लिए रख दें। अब एक बोल में हमें लेना है तीन चौथाई कप दूध और जितना दूध लिया है उतना ही आपको लेना है कोई भी वेजिटेबल ऑयल। ध्यान रखें मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना है या कोई भी फ्लेवर्ड ऑयल आपको यूज नहीं करना है। एक विस्कर की हेल्प से उसे चला लें और उसके बाद आपको लेना है एक कप से थोड़ा ज्यादा मैदा, यानी कि करीब एक कप लें और एक बड़ा चम्मच भर के भी मैदा ले लें। और उसके बाद आप इसमें ऐड कर दीजिए दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर। यदि मिल्क पाउडर नहीं है तो उतना ही मैदा और बढ़ा लें और ऐसे एक विस्कर की हेल्प से ऐसे आराम से छन्नी से आप इसे छान लें। और छन्नी से छानने के बाद आप इन सारी चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमें इसमें अंडा या बटर वगैरह इस्तेमाल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत ही सिंपल चीज़ों से हम बहुत ही बेहतरीन एक प्लम केक बनाएँगे। तो जब आपका मिक्सचर कुछ इस स्टेज में पहुँच जाए, आप इसे लगातार चलाते जाएँगे तो कुछ इस तरीके से एकदम लंप सा बन जाएगा। और जब ये लंप सा बन जाएगा तो हमें यहाँ पे थोड़ा थोड़ा कैरेमल डालते हुए इसे और भी लिक्विडाइज करना है। याद रखें, क्योंकि हम कैरेमल का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए आपको शुगर यूज करने की जरूरत नहीं है। कैरेमल की ही मिठास से हमारा जो केक है वो स्वादिष्ट बनेगा। तो ऐसे लगातार चलाते जाएं चलाते जाएं। थोड़ी देर बाद इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बन के रेडी हो जाएगा। और यहाँ पे थोड़ा सा और कैरेमल डालें। कंसिस्टेंसी ध्यान रखें, आपको अपने अकॉर्डिंग ही बैलेंस करना है। और यहाँ पे थोड़ा सा मैं ऐड कर रही हूँ करीब एक छोटा चम्मच वनीला एसेंस। आप चाहें तो इसे यूज करें या फिर स्किप भी कर सकते हैं, ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, लेकिन केक में वनीला एसेंस पड़ जाता है तो स्वाद इन्हांस हो जाता है।
इसके बाद हमें क्या करना है कि हमने जो जूस में ड्राई फ्रूट्स, नट्स भिगो के रखे थे, उन सारी चीजों को जूस के साथ ही इसमें ऐड कर देना है। ये देखिए, जो हमारे नट्स हैं वो एकदम फूल गए हैं, उन्होंने जूस एब्जॉर्ब कर लिया है। सारी चीजों को ऐसे मिक्स कर दें। एक रिबन कंसिस्टेंसी का आपको पेस्ट बना के रेडी करना है। ये देखिए ऐसा। और यहाँ पे आपको इसमें ऐड करने हैं थोड़े से मसाले। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसमें जायफल ग्रेट कर रही हूँ, आप चाहें तो जायफल के पाउडर का भी यूज करें। यहाँ पे आप अपनी मनपसंद के कुछ मसाले यूज कर सकते हैं, जैसे कि दालचीनी, लौंग, छोटी इलायची यानी कि हरी इलायची और जायफल। ये चार मसाले आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इनका पाउडर बना के आप इसमें ऐड कर लें। यहाँ पे मैंने इसमें डाला है सिर्फ जायफल और इलायची पाउडर। बहुत सारे लोग मसालों का स्वाद पसंद नहीं करते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग रखें, चाहे तो ऑल टुगेदर स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें इसके बाद ऐड कर देना है करीब दो छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और आ, और एक छोटा चम्मच बेकिंग सोडा और साथ ही साथ करीब चार चुटकी इसमें हमें नमक भी ऐड करना है। एक बार फिर से सारी चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स कर ले। ध्यान रखें कि जो बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा वगैरह है वो सबसे लास्ट में ही ऐड करना है। और ऐड करने के बाद एक बार फिर से अच्छी तरीके से मिक्स करें और केक टिन को रेडी कर लें, ग्रीस करके अच्छी तरीके से। आप चाहें तो इसमें बटर पेपर भी लगा सकते हैं और उसके बाद आप उसमें डाल दें जो मिक्सचर है। उसके बाद डैप डैप करके उसकी सारे एयर बबल्स रिमूव कर दें। और उसके बाद हमने ये कढ़ाई को ढक के करीब पंद्रह मिनट पहले से रेडी किया हुआ है। मीडियम फ्लेम पे आप एक कढ़ाई चढ़ाएं, उसको ढक दें करीब पंद्रह मिनट पहले तक। उसके बाद ये एक oven का काम करेगी। उसके बाद हमारा जो केक टिन है हमें उसमें मिक्सचर डालने के बाद इस कढ़ाई में रख देना है। जो बर्तन रखने वाला स्टैंड होता है उसको आप उलट के रखें और ऐसे रख दें। कोई भी नमक, रेत वगैरह इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। जो केक का बैटर है उसके ऊपर आप अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स, टूटी फ्रूटी, इन सारी चीजों को डाल सकते हैं। करीब पैंतालीस मिनट आपको घड़ी देख के इसे बेक होने के लिए छोड़ देना है। बिल्कुल भी बीच में डिस्टर्ब ना करें, लिड ना खोलें। पैंतालीस से पचास मिनट बाद आप देखेंगे, आप एक इसमें कोई भी नाइफ या फिर टूथपिक प्रिक करके देखें कि वो क्लियर यदि बाहर आ रही है, it means कि आपका केक रेडी हो गया है। यदि केक रेडी हो गया है तो गैस की फ्लेम ऑफ कर दें और एक बार फिर से कढ़ाई जो है उसे कवर कर दें। कढ़ाई में जो बची हुई हीट होगी उससे आपका जो केक है वो अच्छी तरीके से ब्राउन हो जाएगा, उसमें काफी सोंधापन आ जाएगा। और उसके बाद जब वो पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा तो हम उसे डीमोल्ड कर लेंगे। ये देखिए कितनी आसानी से एकदम स्मूथ केक डीमोल्ड होके बाहर आ गया है। मैं आपको एकदम नजदीक से दिखाती हूँ कि कितना शाइनिंग है, कितना अच्छा है और बहुत ही स्पॉन्जी है। अभी मैं आपको इसे कट करके भी दिखाऊंगी।
आप देख सकते हैं कि स्पॉन्ज एकदम बाहर से दिख रहा है, कितना स्पॉन्जी है। ध्यान रखें, केक को डीमोल्ड करने में कोई भी जल्दी ना करें। जब पूरी तरीके से केक ठंडा हो जाए तभी आप उसे डीमोल्ड करें।